बहुत बहुत स्वागत है आपका एमसीएक्स या मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज के डिविडेंड को लेकर इंपॉर्टेंट डिटेल्स दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। डिविडेंड की तारीख कौन सी इंपॉर्टेंट है जो आपको जाननी चाहिए, dividend payment date, सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। कंपनी के बारे में समझेंगे, मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज क्या करती है, इंपॉर्टेंट बिजनेस डेटा जो एज एन इन्वेस्टर जरूर आपको जानने चाहिए वो सब हम आपको बात करेंगे। सबसे पहले डिविडेंड से शुरुआत करते हैं। ट्वेंटी सेवन रुपीज सिक्सटी पैसा का डिविडेंड एमसीएक्स के द्वारा दिया जा रहा है, जो भी एलिजिबल इन्वेस्टर्स रहेंगे। स्टॉक प्राइस अब अभी अगर आप देखेंगे तो 1478, 1480 के पास ये ट्रेड करता हुआ आपको नजर आएगा और अभी जो 52 वीक लो है उसके पास ही है ये जो भी स्टॉक प्राइस है अभी अगर आप देख पाएंगे तो। तो 26 अगस्त, 26 अगस्त सबसे इंपॉर्टेंट डेट रहेगी, ये है एक्स डिविडेंड डेट। तो कोई भी इन्वेस्टर है या कोई भी इन्वेस्टर यहां पर इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहा है तो 26 अगस्त से पहले, फिर से मैं रिपीट कर दूं, 26 अगस्त से पहले किसी के पास भी एमसीएक्स का शेयर है तो उनको डिविडेंड मिलेगा, ठीक है। अब एजीएम होने वाली है सितंबर 3 फ्राइडे के दिन। ये जानना इसीलिए जरूरी है क्योंकि एजीएम में एक ऑफिशियली एक तरीके से डिविडेंड का अनाउंसमेंट होगा और जो डिविडेंड का जो पेमेंट है वो होगा सितंबर 13 या उसके बाद में। तो डिविडेंड बहुत जल्दी ही मिल जाएगा। सत्ताईस रुपए साठ पैसे का डिविडेंड है। अब डिविडेंड हिस्ट्री के बारे में हम यहां पर एक चर्चा कर लेते हैं। देखिए, इस साल का जो डिविडेंड है सत्ताईस रुपए साठ पैसे, 26 अगस्त है जो हमने ऑलरेडी बात की। पिछले ही साल जो डिविडेंड था वो तीस रुपए का था, फिर बीस रुपए का डिविडेंड था 2019 में, फिर सत्रह रुपए का था 2018 में और पंद्रह रुपए का था 2017 में। तो हम देख पा रहे हैं कि जो डिविडेंड है वो इंक्रीज हो रहे हैं साल दर साल। अब देखिए, पिछला साल तो कोविड, कोविड वाला डिस्टर्ब साल था, तो इसीलिए हमने देखा था डिविडेंड कम हुआ। डिविडेंड भी इसलिए कम हुआ क्योंकि प्रॉफिट जो था नेचुरली थोड़े से कम हुए थे। मैं आपको अभी जो भी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट दिखाऊंगा तो आपको और ज्यादा वहां पर आइडिया आएगा। बट यहां पर इंपॉर्टेंट चीज देखने की यह है कि कंपनी की डिविडेंड पॉलिसी भी है। पॉलिसी में उन्होंने कहा है कि जो भी उनका प्रॉफिट होता है, समझ लीजिए सौ रुपए का प्रॉफिट होता है तो 30 से 75% वो डिविडेंड दे देगी। पहले ये 30 से 50% तक का था, तो उन्होंने मॉडिफाई किया है। अब यहां पर दोस्तों डिविडेंड को समझना बहुत जरूरी है। देखिए, यहां पर जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ा कंपनी ने भी डिविडेंड बढ़ाया है, डिविडेंड पे आउट रेशियो है, तो बहुत सारे डिविडेंड के टर्म्स हैं, डिविडेंड को कैसे पैसिव इनकम आप कर सकते हैं, डिविडेंड स्टॉक्स। तो मैंने ग्राफी पर एक फ्री dividend investing पर एक masterclass भी लिया था, बहुत सारे लर्नर्स उसके साथ जुड़े हुए थे, आप भी जुड़ सकते हैं। नीचे मैंने लिंक दी हुई है कि कैसे dividend investing से हम वेल्थ कमा सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। अब यहां पर मैं एमसीएक्स के बारे में बात करूं, एमसीएक्स कमोडिटी डेरिवेटिव एक्सचेंज है। अब देखिए, ये एक तरीके से आजकल कहते हैं ना प्लेटफॉर्म कंपनीज बहुत आ चुकी हैं, जैसे आईएक्स का नाम आता है, बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भी एक प्लेटफॉर्म ही है, आप स्टॉक खरीदते हैं बेचते हैं, वो प्लेटफॉर्म है। जोमेटो प्लेटफॉर्म, तो वैसा ही कमोडिटी डेरिवेटिव्स के लिए जो प्लेटफॉर्म है वो एमसीएक्स है। बुलियन है, फिर मेटल्स है, एनर्जी, इन सब का जो, जो भी यहाँ पर काम होता है, डेरिवेटिव्स का जो काम रहता है वो एमसीएक्स में होता है। और अगर आप पिछले पांच साल में शेयर का प्राइस देखें तो नौ परसेंट बढ़ा है, जो कि बहुत अच्छा नहीं है। लेकिन प्लेटफॉर्म कंपनी में मैंने एक चीज देखी है कि अच्छा डिविडेंड पेइंग कंपनियां होती हैं, जो भी हमने देखा है, या ठीक ठाक डिविडेंड पेइंग कंपनी अगर वो लोग प्रॉफिट कर रहे हैं तो, और डेट फ्री कंपनियां ये होती है। ये हमने कुछ प्लेटफॉर्म कंपनीज में देखा है, जैसा है वो बीएसई हो तो उन सब कंपनियों में है। तो सिमिलरली एमसीएक्स का भी वैसा ही है, डेट फ्री है और डिविडेंड पेइंग है, और पांच साल में इसका सेल्स ग्रोथ ग्यारह परसेंट के आसपास रहा है। अब ये क्वार्टर फोर की हाईलाइट, मतलब जो जून क्वार्टर जो खत्म हुआ था, आप देख सकते हैं एवरेज डेली टर्नओवर जो है वो thirty one thousand eight hundred twenty three crore, थोड़ा घटा है अगर हम कंपेयर कर रहे हैं अगर पिछले बार के तुलना में। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स थर्टी एट करोड़, यहाँ पर ये भी थोड़ा सा कम हुआ है, और एबिटा जो है fifty five point seven three crore, तो ये जो है घटा है जो हम देख पा रहे हैं अगर क्वार्टर वन की अगर सिर्फ हम बात करें। अब शेयर होल्डर्स कौन-कौन है, कोटक महिंद्रा बैंक का फिफ्टीन परसेंट शेयर है, फिर स्मॉल कैप है, फिर एशियन स्मॉलर कंपनीज है, राकेश झुंझुनवाला जी हैं। अब बहुत बार इन्वेस्टर्स क्या करते हैं कि राकेश झुंझुनवाला जी का नाम देख लिया तो बिल्कुल इन्वेस्ट कर देते हैं। तो यहां पर भी आप देखिए उनका फाइव परसेंट हिस्सा है, बट यहां पर मेरा एक अलग टेक है। देखिए लगभग साढ़े सात आठ हजार करोड़ का इसका मार्केट कैप है, उसका पांच परसेंट अगर झुंझुनवाला जी के पास है तो भी मैं देख पा रहा हूं तीन सौ, बहुत अड़तीस तीन सौ अस्सी चार सौ करोड़ का उन्होंने यहां पर एक तरीके से अपना इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। उनकी अगर गूगल में मैं वेल्थ देखने जाऊं तो तैंतीस हजार करोड़ की है। तो उस हिसाब से देखें तो वन परसेंट के आसपास ही उन्होंने अपना पूरे पोर्टफोलियो को डाला है। लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टर्स क्या गलती कर लेते हैं कि कभी भी टीवी में आ जाता है झुंझुनवाला साहब ने इन्वेस्ट किया है, चाहे वो टाटा मोटर में किया हो या फिर किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट किया हो, तो बहुत बड़ा अपना पैसा डाल देते हैं। समझ लीजिए आपके पास एक लाख रुपए हैं तो किसी ने बीस हजार डाल दिए, तो आपने अपना पोर्टफोलियो का बीस परसेंट डाल दिया। लेकिन झुंझुनवाला जी का जो टोटल पोर्टफोलियो है, जो गूगल में जो वैल्यू है आप खुद देख सकते हैं, अभी मुझे तैंतीस हजार करोड़ के आसपास ये दिखा रही है, चार सौ साठ यूएस बिलियन डॉलर में दिखा रहा है। तो उसके हिसाब से आप देखेंगे तो ये बहुत ज्यादा नहीं है। तो इन सब चीजों को समझना बहुत जरूरी है। एसेट एलोकेशन के बारे में मैं हमेशा बात करता रहता हूं, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए दोस्तों, इन सब चीजों पर हमेशा से हमारा फोकस रहता ही है। अब कमोडिटी डेरिवेटिव्स, अब कमोडिटी डेरिवेटिव्स में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर ठीक ठाक यहाँ पर ग्रोथ हो रहा है, वैल्यू ऑफ फ्यूचर्स जो है ग्रोथ हो रहा है। अब पूरे भारत में अगर बात करी जाए तो एमसीएक्स जो है वो एक मोनोपोली है, ऑलमोस्ट मोनोपोली है। इनफैक्ट आईआरसीटीसी का भी नाम मैं भूल गया था, वो भी एक प्लेटफॉर्म कंपनी ही एक तरीके से हुई, आपको टिकट बनानी हो तो। एमसीएक्स 96% है, ऑलमोस्ट मोनोपोली है कमोडिटी के जो भी संदर्भ है वहां पर। तो देखिए प्रीसियस मेटल्स एंड स्टोन्स आप देख सकते हैं hundred, almost hundred percent, energy hundred percent, base metals hundred percent, agri commodity में तेईस पॉइंट पांच परसेंट का इनका हिस्सेदारी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं जो एज एन इन्वेस्टर जरूर जानने चाहिए, समझने चाहिए। फिर उसके बाद ऑपरेटिंग रेवेन्यू आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 20 में 397 करोड़ से 390 थोड़ा सा कम हुआ है। टर्नओवर भी 503 करोड़ से 494 करोड़ थोड़ा सा कम हुआ है। एबिटा आप देख सकते हैं यहाँ पर आप 283 करोड़ था जो कि इस बार 280 मतलब उतना उसके, उसके बिल्कुल पास में ही है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स थोड़ा सा कम हुआ है तो उसकी वजह से आपने देखा भी होगा डिविडेंड भी हमने देखा कि 30 से अभी थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो एक ग्रोइंग मोमेंटम है। बाकी डिस्ट्रप्शन वाला साल था 2020-21 का फाइनेंशियल ईयर। आप देखिए यहाँ पर जो नंबर्स हैं आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 20 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 397 करोड़ से 390 करोड़, टोटल रेवेन्यू भी आप देखेंगे थोड़ा सा कम हुआ है, 503 करोड़ से थोड़ा सा कम हुआ है। एबिटा आप देख सकते हैं 283 करोड़ से 288 करोड़, तो ऑलमोस्ट फाइनेंशियल ईयर 20 और 29, 21 का परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट बराबर था। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 236 करोड़ से 225 करोड़ यहाँ पर हुआ है। तो एक तरीके से प्लेटफॉर्म कंपनी का बिजनेस है, डेट फ्री बिजनेस है। बिल्कुल यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स हैं वहां यहाँ पर नजर रख सकते हैं, अपने रेडार में रख सकते हैं, डिविडेंड के लिए रख सकते हैं। और, और ज्यादा स्टडी अगर किसी को करनी है तो मुझे लगता है जो, जो कमोडिटीज है, कमोडिटी डेरिवेटिव्स हैं, उनको और ज्यादा समझते हैं तो फिर एमसीएक्स पर स्टडी बिल्कुल किया जा सकता है as a long term investor. फिलहाल अगर आप देखेंगे तो डिविडेंड यील्ड भी जो आ रही है 2% से थोड़ी कम आ रही है, लेकिन प्रॉफिट अगर ये करती रही भविष्य में, पहले कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू रहे थे, अभी, अभी की बात नहीं, 8-10 साल पहले की बात रही है, तो उसको भी आप ध्यान में रखिए। बट अभी क्योंकि ये एक्सचेंज है तो उसके बाद से बहुत सारे रेक्टिफिकेशन हुए हैं जो कि अभी वो वाले इशू अभी लगता नहीं है कि वो यहाँ पर रहेंगे, बट नज़र यहाँ पर हमारी बनी रहेगी, आपके पास लेटेस्ट में इंफॉर्मेशन हम लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। धन्यवाद आपके समय के लिए। Thank you very much दोस्तों।